मकर राशि वालों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel पर। दोस्तों, आप सभी को बता दें, आने वाली अगले दो दिनों के अंदर आप सभी के जीवन में कुछ ऐसी भयंकर घटना होने वाली है जिससे आपका जीवन अचानक से पलट जाएगा। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए आप सभी को बता दें, बेटा मैं जानता हूं तुम्हें पैसे की बड़ी समस्या है। सिर्फ एक बार यह वीडियो देख लो, अंत तक ध्यान से देख लो और जो बात इस वीडियो में बताने वाले हैं उसे सिर्फ एक बार अपने जीवन में प्रयोग करना है। अगर पैसे से पूरा घर ना भर जाए तो फिर कहना, अगर जिंदगी ना बदल जाए तो फिर कहना तुम्हें मुंह मांगा जुर्माना दूंगा। जी हां दोस्तों, मेरा भविष्यवाणी आज तक गलत नहीं हुआ है, क्योंकि हम ऐसे ही भविष्यवाणी नहीं करते हैं। सबसे पहले आपकी कुंडली का विश्लेषण करते हैं। कुंडली का छानबीन करने के बाद जब हमें पता चलता है कि यहां से आपका जीवन बदल सकता है, तो ही हम आपको वह बात बताते हैं जिससे आपको लाभ मिले, जिससे आपका जीवन बदल सके। जी हां दोस्तों, और हम यह चीज अपने अंतर्मन से देख रहे हैं कि आप सभी के जीवन में अभी तत्काल पैसे की बहुत ज्यादा समस्या है। आपके मन में कई प्रकार की आइडिया आ रहे हैं, कई प्रकार की कार्य करने की आपने सोच रखी है, लेकिन आपकी सोच के मुताबिक आपके पास पैसा नहीं है। लेकिन दोस्तों, यह समस्या अब आप सभी के जीवन से खत्म हो जाएगी। वह कहते हैं ना, भगवान एक रास्ता बंद करता है तो दस दरवाजे खोल देते हैं। बस आपको पहचान करने की आवश्यकता है दोस्तों। और आज का यह वीडियो भी भगवान का ही दिया हुआ एक संकेत है जिन्हें आपको पहचाना है। और यह चीज हम आपको भी बता चुके हैं कि इस वीडियो में आपको कुछ ऐसी बातें बताने वाले हैं जिस ग्रह गोचर की टेढ़ी चाल भी सीधी हो जाएगी और भगवान का भी आशीर्वाद आप सभी के जीवन में हमेशा बना रहेगा। जी हां दोस्तों, बस आप आज के इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। दोस्तों, आने वाले अगले 48 घंटे के भीतर आप सभी का पूरा जीवन बदल जाएगा। हमने आपसे भी की कुंडली का पूरी तरह से विश्लेषण किया है और देखा है कि अब आप सभी का किस्मत चमकने वाला है। आप सभी की कुंडली में दो बड़े देवी देवता मेहरबान हो चुके हैं। दो देवी देवताओं का डेरा आप सभी के कुंडली में पड़ चुका है और यह दो देवी देवता अब आपको मालामाल कर देंगे। लेकिन दोस्तों, आपको कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत ही ज्यादा आवश्यक है और आज के इस वीडियो में हम आपको हर एक बात विस्तार से बताने वाले, बस आप इस वीडियो को अंत तक ध्यान से देखिएगा। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले सर्वप्रथम जितने भी माता रानी के सच्चे भक्त हैं, वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में सच्चे मन सच्चे हृदय भाव से जय माता दी तीन बार लिख दीजिएगा। माता रानी का सीधा आशीर्वाद और प्यार आप सभी को प्राप्त होगा।
आपके पूरे परिवार को प्राप्त होगा। दोस्तों, आप सभी को बता दें कि अब आपका समय पहले जैसा बिल्कुल भी नहीं रहेगा। अब आपका भाग्य सातवें आसमान पर नहीं बल्कि उससे भी ऊपर जाने वाला है। आप सभी की कुंडली में जो दो देवी देवता बैठे हैं वह बड़े शुभ योग का निर्माण कर चुके हैं और अब आपको उनका फल मिलकर रहेगा। इस दुनिया की कोई भी ताकत आपको रोक नहीं सकता है। पिछले समय आपके दुश्मन आपको बहुत ज्यादा परेशान किए हैं, लेकिन अब वह दुश्मन भी आपके पैरों के नीचे घुटने टेक देंगे और आपसे मदद की भीख मांगने वाले। जी हां दोस्तों, अब आप सभी को पता चलेगा कि अच्छे कर्मों का फल कितना अच्छा होता है। जी हां दोस्तों, हमें आवाज भी अच्छी तरह से जानते हैं कि आपने उम्मीद छोड़ दी थी कि अब आप सभी के जीवन में कभी अच्छा समय आएगा, लेकिन दोस्तों, भगवान के घर देर है मगर अंधेर नहीं है। भगवान जो करते हैं अच्छे के लिए ही करते हैं। भगवान ने आपको पिछले समय कुछ दुख दिए थे, लेकिन उसे दुख के समय में भी आपको कुछ ऐसी सच्चाई सामने लेकर आए थे जिससे आपको ही लाभ हुआ है। दुख के समय बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो मुंह में राम और बगल में छुरी लेकर घूम रहे थे। ऐसे लोगों का पर्दाफाश भी हुआ है। बहुत सारे लोग आपके सामने चेहरे पर नकाब लेकर घूम रहे थे, उन लोगों का पर्दाफाश आपके सामने हुआ है। और दोस्तों, अब आपका जीवन बदलने का समय आ गया है। इसीलिए दोस्तों, आप अब कोई गलती ना करें और वीडियो को ध्यान से अंत तक देखिएगा दोस्तों। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि हम आप सभी के लिए रोजाना अच्छी जानकारी लाने के लिए दिन रात मेहनत करते हैं। कुंडली का पूरी तरह से छानबीन करते हैं, जिसमें हमें 10 से 12 घंटा का समय लगता है। और इन सभी के लिए हम आपसे कुछ भी नहीं चाहते हैं, बस हम आपसे इतना निवेदन करते हैं कि चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और हमारे चैनल के साथ जुड़ जाए और हमें अपनी सेवा करने का मौका दें। इससे हमारे भी कम भी अच्छे होंगे और हम भी भगवान से कह सकेंगे कि हमने जीवन में अच्छा कार्य किया है, जिससे हमें भी भगवान अच्छा फल देंगे। तो दोस्तों, जरूरी आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हमारी बहनों को समझिएगा। आने वाले अगले दो दिन यह दो देवता का दिन है। यह दो देवता आप सभी को मालामाल कर देंगे। यह दो देवी देवता आपके जीवन में खुशियों को लेकर आने वाले। यह दो देवी देवता कोई और नहीं बल्कि माता लक्ष्मी और भगवान शनि देव हैं, जो आपकी कर्मों का फल देने वाले और दुश्मन को सजा भी देने वाले। बस आपको आने वाले अगले 48 घंटे के अंदर कुछ महत्वपूर्ण बातों का ध्यान रखना होगा।
ताकि भगवान शनिदेव माता लक्ष्मी आप पर क्रोधित ना हो। जी हां दोस्तों, भगवान शनिदेव न्याय के देवता हैं। जिसके भी जीवन में प्रश्न होते हैं उसका जीवन बदल देते हैं और जो इन्हें नाराज कर देते हैं तो फिर उनका जीवन नर्क के समान हो जाता है। यह बाद में भी उतनी ही सच्चाई है। इसलिए दोस्तों, आने वाली अगले दो दिनों के अंदर आप किसी भी गरीब या फिर बेजुबानों को दुख ना पहुंचाएं, कष्ट ना पहुंचाएं। इससे भगवान शनिदेव बहुत नाराज होते हैं। कुछ ऐसी सच्चाइयां आपके सामने आएंगी जिन्हें जानकर आप हैरान रह जाएंगे। प्यारे दोस्तों, कहा जाता है कि जो व्यक्ति सच्चाई के मार्ग पर चलता है और सच का साथ देता है उस पर भगवान की कृपा हमेशा बनी रहती है, उसका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। और गीता में भी यह बात स्पष्ट रूप से कही गई है, जो लोग आपसे जलते हैं उन्हें जलने दीजिए। उनकी बातों पर ध्यान देने के बजाय आप अपने अच्छे कर्मों पर ध्यान केंद्रित करें। भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद और माता लक्ष्मी जी की असीम कृपा से आपके जीवन में अब एक नया और उज्जवल अध्याय शुरू होने वाला है। यह नई शुरुआत आपके जीवन में सदा बनी रहेगी। प्यारे दोस्तों, इस ज्योतिष कार्यक्रम में हम आपको कुछ महत्वपूर्ण बातें बताने जा रहे हैं, इसलिए इसे ध्यान से देखें। आपके जीवन की यह खास घड़ी आपके लिए एक सुनहरा अवसर साबित होगी। मेरे प्यारे मित्रों, मैं आप सभी से हाथ जोड़कर एक बार फिर निवेदन करता हूं कि इस ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिए। लेकिन उससे पहले यदि आप माता रानी और भगवान भोलेनाथ जी के सच्चे भक्त हैं तो इस ज्योतिष कार्यक्रम को एक प्यारा सा लाइक जरूर दें और नीचे कमेंट बॉक्स में जय माता दी, जय भोलेनाथ, जय शिव शंभू लिखना ना भूलें। भगवान शिव शंभू जी के आशीर्वाद से आपके सभी अधूरे कार्य पूरे हो जाएंगे और आपके सभी अटके हुए काम बनने लगेंगे। आज की इस ज्योतिष कार्यक्रम में हम आपको एक बेहद महत्वपूर्ण बात बताने जा रहे हैं जो आपके जीवन को बदल सकती है। इस जानकारी को अपने तक ही सीमित रखें, क्योंकि आपके आसपास ऐसे लोग हो सकते हैं जो आपके हित में नहीं हैं। यह लोग आपके मित्र की तरह दिख सकते हैं, लेकिन असल में आपकी सफलता से जल सकते हैं। इसीलिए अगर आप चाहते हैं कि आपकी जिंदगी सुचारू रूप से चले, आप पर किसी की बुरी नजर ना लगे और जीवन में कोई परेशानी ना आए, तो मेरे हर शब्द को ध्यान से सुनिए। आपके सितारे इस समय बेहद अनुकूल स्थिति में हैं और आपको अपार सफलता का संकेत दे रहे हैं। आने वाले 48 घंटों में आपके जीवन में एक बड़ा बदलाव होने वाला है। जब ग्रह नक्षत्र और सितारे एक विशेष स्थिति में आते हैं तो इसका मतलब है कि आपके जीवन में अब सौभाग्य ही सौभाग्य है। यह समय आपके लिए स्वर्णिम साबित होगा, क्योंकि हर मिनट और हर सेकंड आपके लिए अत्यधिक मूल्यवान है।
आपको कुछ विशेष नहीं करना है, बस इस ज्योतिष कार्यक्रम को अंत तक देखना है और ध्यान से सुनना है। इस समय का माह आपके लिए बहुत बड़ा है, क्योंकि भगवान शिव, शंभू और माता पार्वती जी अगले 48 घंटों में आपको एक बड़ा आशीर्वाद देने वाले हैं। इसीलिए मैंने कहा कि आपके जीवन में अगले 48 घंटों में खुशियों का बम फूटने वाला है और हर जगह आपका नाम गूंजने वाला है। आपके जीवन में यह समय विजय का समय है और भगवान भोलेनाथ जी का आशीर्वाद आपके साथ है। आपको दो बड़े शुभ संकेत मिलेंगे और तीन सबसे बड़ी खुशखबरियां सुनने को मिलेंगी। इसलिए किसी भी और काम को छोड़कर इस ज्योतिष कार्यक्रम को पूरा देख लें, क्योंकि आपके लिए यह बेहद महत्वपूर्ण है। यह पूरा महीना आपके लिए बहुत ही शुभ साबित होने वाला है। यह समय इतना भाग्यशाली होगा कि आप इसे कभी भूल नहीं पाएंगे, चाहे जितनी भी कोशिश कर लें। सूर्य का शुभ योग, कार्य सिद्धि योग, सर्वार्थ सिद्धि योग, धन योग और दो राज्य योग में बड़ा बदलाव होगा। इससे तीन बड़े परिवर्तन होंगे और दो महत्वपूर्ण खबरें मिलेंगी जो आपके मन और दिल को खुशी से भर देंगी। मित्रों, आपकी बता दें कि अब आपके जीवन में धन लाभ के साथ साथ नौकरी में भी बदलाव के योग बन रहे हैं। यह समय आपके लिए अत्यंत ही शुभ और सौभाग्यशाली साबित होने वाला है। जो लोग नौकरी की तलाश में इधर उधर भटक रहे थे, उन्हें आने वाले 48 घंटों में नौकरी मिलने की प्रबल संभावना है। वहीं जो लोग पहले से ही नौकरी में हैं, उन्हें पदोन्नति का अवसर मिल सकता है। ऐसा लग रहा है मानो अब आपके मालिक बनने का समय आ गया है। जी हां, आपके लिए तीन बड़ी और अप्रत्याशित खुशखबरी आपके दरवाजे पर दस्तक देने वाली है। शायद आपने कभी सोचा भी नहीं होगा कि इतना बड़ा परिवर्तन आपके जीवन में इस तरह अचानक से आएगा। इसीलिए जो आज की इस ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से अंत तक नहीं देखेगा, वह वास्तव में एक बड़ा मौका खो देगा। याद रखें, ऐसे सुनहरे अवसर सिर्फ किस्मत वालों को ही मिलते हैं और वही लोग इसका लाभ उठा पाते हैं जिनके कर्म अच्छे होते हैं। भगवान भोलेनाथ जी की कृपा उन्हीं पर होती है जो सच्चे दिल से उनका आह्वान करते हैं। इसीलिए मेरे प्रिय मित्रों, अब आपके जीवन में सिर्फ खुशियों की बहार आएगी। भगवान महादेव कैलाश पर्वत के स्वामी ने अब आपके जीवन के लिए बड़ा निर्णय लिया है। उनकी असीम कृपा से आने वाले 4 से 48 घंटे के भीतर आपको दो बड़ी खुशखबरियां मिलने वाली हैं और यह खुशखबरी ऐसी होंगी जो आपके दिल को गदगद कर देंगी। जी हां, आपने अपने जीवन में पहले भी खुशखबरियां सुनी होंगी, लेकिन इस बार जो खुशखबरियां आपको मिलेंगी वे पहले से कहीं अधिक महत्वपूर्ण और खास होंगी। यह सुनहरी खुशखबरी लाखों में से एक है, इसलिए इसे हाथ से जाने मत दीजिए। अब आपके जीवन और परिवार में खुशियों का सैलाब आने वाला है। जी हां, अब आपको अपने जीवन में धन, प्रेम और सुख के रूप में तीन बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है।
प्यारे दोस्तों, आज का दिन आपके लिए बहुत खास होने वाला है, क्योंकि आने वाले 48 घंटों के भीतर आपके जीवन में खुशियों की बरसात होने वाली है। यह कहना गलत नहीं होगा कि आपका नाम गली मोहल्ले में गूंजने वाला है। इस ज्योतिष कार्यक्रम में जो जानकारी दी जा रही है वह नक्षत्रों के आधार पर है और बेहद महत्वपूर्ण है। यहां दी गई हर बात 100% सटीक है जो आपकी जिंदगी में एक सकारात्मक बदलाव ला सकती है। अगर आप सच में अपने जीवन में सुकून और शांति चाहते हैं तो इस ज्योतिष कार्यक्रम को अंत तक देखें, क्योंकि इसमें दी गई जानकारी आपके लिए संजीवनी बूटी की तरह काम करेगी। प्यारे दोस्तों, महाबली संकट मोचन बजरंग बली जी के आशीर्वाद से पांच बड़ी खुशखबरी या आपके जीवन में आने वाली हैं। आपकी कुंडली की दशा बदलने वाली है, जहां बड़े ग्रह और शुभ योग बनने वाले हैं। मुझे पता है कि आप अपने जीवन में बहुत संघर्ष कर चुके हैं और अब तक प्रयास करते करते थक चुके हैं, लेकिन अब महाबली बजरंग बली जी के आशीर्वाद से आपका जीवन बदलने वाला है। अब आपके विरोधी मछली की तरह बिन पानी के तड़प और आपको नुकसान पहुंचाने में असमर्थ रहेंगे, क्योंकि बजरंग बली जी अब आपकी कुंडली में विराजमान हो रहे हैं। आपके शत्रु अब आपके सामने नतमस्तक होंगे और आपको सम्मान देंगे। जैसा कहा जाता है, समय बलवान होता है। अब आपका समय बदलने वाला है और आपके जीवन में सकारात्मक परिवर्तन आने वाला है। हालांकि इस अच्छे समय का सही लाभ उठाने के लिए आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होगा, जिनका जिक्र हम आगे ज्योतिष कार्यक्रम में करेंगे। याद रखें, घमंड और अहंकार से बचना चाहिए, क्योंकि यह चीजें सबसे पहले व्यक्ति का खुद का नुकसान करती हैं। जैसे पत्थर को अपनी मजबूती पर घमंड होता है, लेकिन जब वह पानी में गिरता है तो अपने ही भार के कारण डूब जाता है। इसी तरह घमंड आपको भी डूबा सकता है। समय बहुत बलवान होता है और यह सब कुछ बदल सकता है। अब आपके जीवन में एक नया अध्याय शुरू होने जा रहा है। बहुत से लोग भगवान से अपने परिवार की खुशहाली के लिए प्रार्थना करते हैं, भगवान से धन संपत्ति और तरक्की की कामना करते हैं ताकि उनका जीवन सुखमय हो, और अब आपकी प्रार्थनाएं सुनी गई हैं। महाबली बजरंग बली जी ने आपकी प्रार्थना स्वीकार कर ली है। अब आप खुद देखेंगे कि कैसे आपके जीवन में परिवर्तन होंगे, कैसे धन संपत्ति की प्राप्ति होगी और कैसे चमत्कार आपके सामने आएंगे। पाप और पुण्य का घड़ा भर चुका है और जब यह भरता है तो फूटना तय है। तो प्यारे दोस्तों, अगले 48 घंटों में आपके जीवन में बड़ा बदलाव आने वाला है, जो आपके लिए नए अवसर और खुशहाली लेकर आएगा। जी हां प्यारे दोस्तों, हम आपको बताना चाहते हैं कि अब समय आ गया है जब आपके कर्मों का फल आपको अवश्य मिलेगा। जीवन में एक बात हमेशा याद रखें कि आपके कर्म ही आपके भविष्य का निर्माण करते हैं।
यह तय करते हैं कि आप भविष्य में क्या कर पाएंगे और क्या नहीं। इसलिए आप सभी चिंताओं को छोड़कर केवल अपने कर्म पर ध्यान केंद्रित करें। अगर यह बात समझ आ रही है तो ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में लिखें, गुरुजी आपने बिल्कुल सही कहा। चलिए अब हम ज्योतिष कार्यक्रम को आगे बे बढ़ाते हैं। इसे अंत तक जरूर देखें, क्योंकि आगे की जानकारी आपके लिए बेहद खास और महत्वपूर्ण होने वाली है। जी हां प्यारे दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। एक तरह से कहें तो अब आपको जीवन का असली सुख प्राप्त होने वाला है। यह असली सुख क्या है, इसका एहसास आपको जल्द ही होगा। हम आपको बताना चाहेंगे कि कई बार आप सोचते थे कि आपका जीवन कैसा बीतेगा, आपके जीवन में क्या लिखा है और भविष्य में क्या होने वाला है। इन चिंताओं से आप परेशान हो चुके थे, लेकिन अब आपको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि माता लक्ष्मी आपके भाग्य को बदलने आ रही हैं। अब आपके जीवन में कुछ ऐसा चमत्कार होगा जो आपके परिवार, प्यारे दोस्तों और रिश्तेदारों को खुशी देगा, साथ ही आपके पड़ोसी भी खुश होंगे। जी हां प्यारे दोस्तों, माता लक्ष्मी अब आपकी कुंडली में विराजमान हो चुकी है और दो बड़े ग्रह आपकी कुंडली के धन भाव में अपना चमत्कार दिखाने वाले हैं। इससे आपके व्यापार में उन्नति होगी, आपकी रोजी रोटी में सुधार होगा और पैसों से संबंधित जो समस्याएं लंबे समय से चल रही थीं वे भी अब समाप्त होने लगेंगी। आपने देखा होगा कि आप मेहनत करके पैसा कमाते हैं और उसे घर लाते हैं, लेकिन फिर भी वह पैसा कहां चला जाता है इसका पता नहीं चलता। इस चिंता के कारण आप हमेशा तनाव में रहते थे और काम में मन नहीं लग पाता था। यह सभी परेशानियां अब जड़ से खत्म होने वाली हैं। हम मजाक नहीं कर रहे हैं, क्योंकि जो कुछ भी हम बताते हैं वह गृह गोचर के आधार पर है और 100% सटीक होता है। इसीलिए आपसे अनुरोध है कि ज्योतिष कार्यक्रम को अंत तक देखें। यदि आप इसे पूरा देखेंगे तो यह आपके ही लाभ में रहेगा। अगर आप नहीं देखेंगे तो आपका ही नुकसान होगा, क्योंकि ज्योतिष कार्यक्रम के बीच-बीच में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी दी जाती है, जिसे मिस करना आपके लिए ठीक नहीं होगा। जीवन में हमेशा नए राह रास्तों को अपनाने की कोशिश करें, क्योंकि कौन सा रास्ता आपको मंजिल तक पहुंचा देगा यह कोई नहीं जानता। इसलिए कभी भी किसी को छोटा या कमजोर मत समझे। अब हम आपको बताते हैं कि ग्रहों की स्थिति और उनके बदलाव के आधार पर आपके जीवन में क्या परिवर्तन होंगे और यह परिवर्तन आपके परिवार, दैनिक जीवन और हर क्षेत्र में कैसे असर डालेंगे। यदि आप महालक्ष्मी की सच्ची भक्ति करते हैं तो इस ज्योतिष कार्यक्रम को एक लाइक जरूर दें और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय मां लक्ष्मी, जय मां भवानी लिखें। इससे आपको महालक्ष्मी का आशीर्वाद अवश्य मिलेगा।
आइए अब हम बात करते हैं कि मां लक्ष्मी के आशीर्वाद से आज आपको भारत में तीन अलग अलग स्थानों से लाभ कैसे मिलेगा। सबसे पहला संकेत आपके करियर या बिजनेस से संबंधित है। हो सकता है कि आपके व्यापार में उन्नति हो या कोई नया अवसर प्राप्त हो। दूसरा संकेत यह है कि यदि आप किसी कंपनी या ऑफिस में काम कर रहे रहे हैं तो वहां से प्रमोशन या किसी अन्य प्रकार की प्रगति की संभावना बन सकती है। तीसरा संकेत यह है कि यदि आप प्रॉपर्टी, जमीन, घर या गाड़ी की खरीद बिक्री के कार्य में जुड़े हुए हैं तो इस समय आप इसमें अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। यह समय आपके लिए बेहद लाभकारी है। प्यारे दोस्तों, बधाई हो, आपके जीवन में अब एक नया अध्याय शुरू होने जा रहा है। अब आप तैयार हो जाइए बड़ी बड़ी खुशखबरी हो और एक नए सफर के लिए। मेरे प्यारे मित्रों, यह जानकर आपको खुशी होगी कि आने वाले समय में आपके जीवन में कई महत्वपूर्ण मोड़ आएंगे जो आपके भाग्य को चमकाने वाले हैं। जी हां, आपने सही सुना। शनिदेव जी ने आपके जीवन में सकारात्मक बदलाव के संकेत दिए हैं और अब आपके लिए बड़ी बड़ी खुशखबरी आने वाली है। न्याय के देवता, कारण प्रदाता भगवान शनिदेव जी के आशीर्वाद से आने वाले 48 घंटों के भीतर आपके जीवन में सकारात्मक परिवर्तन होने वाला है। आपका भाग्य का नया दरवाजा खुल चुका है और अब आपके सामने कई बड़ी खुशखबरी आने वाली है। मेरे प्यारे मित्रों, अगले 48 घंटों में आपको ऐसी पांच बड़ी खुशखबरी यहां मिलेंगी जो आपके जीवन की दिशा को पूरी तरह बदल सकती है। भगवान शनिदेव जी, जो कर्मों के फल के प्रदाता माने जाते हैं, आपके लिए बहुत ही शुभ समाचार लाने वाले हैं। शनिदेव जी को कर्म प्रधान और दंडाधिकारी भी कहा जाता है और उनका आशीर्वाद आपके जीवन को नया स्वरूप देने वाला है। भगवान शनिदेव और माता पार्वती जी के आशीर्वाद से आने वाले दिनों में आपको पांच बड़ी खुशखबरियां और आश्चर्यजनक लाभ मिलने वाला है। यह समय आपके लिए बेहद शुभ और मंगलकारी है और यह आपके भाग्य उदय का समय है। इस सुनहरे अवसर को हाथ से जाने ना दें, क्योंकि ऐसे मौके बहुत ही भाग्यशाली लोगों को मिलते हैं। तो मित्रों, भगवान पर विश्वास रखिए और ज्योतिष कार्यक्रम को अंत तक देखिए, इससे आपकी सभी समस्याओं का समाधान मिल जाएगा। ज्योतिष कार्यक्रम शुरू करने से पहले आपसे एक विनम्र निवेदन है कि ज्योतिष कार्यक्रम को एक प्यारा सा लाइक जरूर करें और नीचे कमेंट बॉक्स में तीन बार सच्चे मन से जय शनिदेव लिखिए। शनिदेव जी आपके सभी दुखों को हर लेंगे और आपके शत्रुओं का भी अंत करेंगे। प्यारे दोस्तों, आज की यह ज्योतिष कार्यक्रम आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण है, इसलिए इसे अंत तक जरूर देखें।
बिना किसी रुकावट के इस समय आपकी कुंडली में काल सर्प योग, क्षण शश योग, भाग्यवान योग, सर्वार्थ सिद्ध योग, राज योग और धन योग जैसे शुभ योग बन रहे हैं। माता पार्वती और भगवान शनिदेव जी के आशीर्वाद से यह समय आपके लिए लाभकारी सिद्ध होगा और हर क्षेत्र में सफलता आपके कदम चूमेगी। जी हां मेरे प्रिय मित्रों, चाहे वह करियर हो, व्यापार हो, नौकरी हो या अन्य कोई क्षेत्र, हर जगह आपको प्रगति ही प्रगति मिलेगी। यह आपके लिए एक अत्यंत शुभ और भाग्यशाली समय है। यदि आप चाहते हैं कि इस शुभ समय का पूरा लाभ उठाएं और कोई गलती ना करें तो इस ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से अंत तक अवश्य देखें। यह ज्योतिष कार्यक्रम आपके लिए रामबाण साबित हो सकता है। आने वाले 48 घंटों में आपको एक बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है, लेकिन आपको सावधानी बरतनी होगी। यदि इन 48 घंटों में कोई भी चूक हो जाती है तो यह आपके सभी प्रयासों को व्यर्थ कर सकता है और खुशियों को दुख में बदल सकता है। इसलिए इन 48 घंटों के दौरान विशेष सतर्कता बरतें। आपको बता दें कि अगले 48 घंटों में एक दुर्लभ घटना आपके जीवन में घटित होने वाली है, जो आपकी जिंदगी को पूरी तरह बदल सकती है। सूर्य ने अपना राशि परिवर्तन किया है, चंद्रमा ने हाल ही में अपनी राशि बदली है और जल्द ही दो अन्य बड़े ग्रह भी अपनी स्थिति बदलने वाले हैं। इन चार चार ग्रहों का मिलन आपके जीवन में बड़े बदलाव लाने वाला है। आने वाले समय में आपको अप्रत्याशित घटनाओं का सामना करना पड़ सकता है। इस जानकारी को सुनकर आप घबरा सकते हैं, लेकिन चिंता की कोई बात नहीं है। कहते हैं ना, जो होता है वह अच्छे के लिए ही होता है। जब जीवन में अचानक से बदलाव आने लगे तो यह समझ ले कि ईश्वर कुछ बेहतर करने की योजना बना रहे हैं। ऐसे समय में अपने मन को शांत रखें और भगवान पर भरोसा करें। प्यारे दोस्तों, जब जीवन में सब कुछ विपरीत लगने लगे तो उसे ईश्वर की लीला माने। हो सकता है ऊपर वाला आपके लिए कुछ बड़ा और अच्छा सोच रहा हो। इस समय में अपने तन, मन और ध्यान को भगवान पर छोड़ दीजिए और सच्चे मन से प्रार्थना कीजिए। हे प्रभु, हे परमात्मा, सब कुछ आपके हाथ में है, मुझे सही दिशा दिखाएं, क्योंकि ईश्वर ही लिखते हैं, वही मिटाते हैं। ईश्वर ही हमें कठिनाइयों का सामना कराते हैं, लेकिन अंततः वही हमें सही राह दिखाते हैं। आने वाले 48 घंटों के दौरान आपको बहुत सावधानी से अपने कदम आगे बढ़ाने की जरूरत है। जरा भी लापरवाही आपको दुश्मनों के बिछाए हुए जाल में फंसा सकती है और फिर वही होगा जो कभी नहीं होना चाहिए था। आपको बता दें कि मंगल ग्रह, जो कि अंतरिक्ष का सबसे शक्तिशाली ग्रह है, उसने अपना स्थान परिवर्तन करके आपकी कुंडली में प्रवेश किया है। अब यह ग्रह लंबे समय तक आपके पक्ष में रहेगा और इसके कारण आपके जीवन में सकारात्मक बदलाव आ सकते हैं।
प्यारे दोस्तों, आपने कई सालों से कड़ी मेहनत की है, लेकिन जैसा परिणाम आपने चाहा था वह आपको नहीं मिला। आपने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की, सभी प्रयास किए, लेकिन फिर भी मन मुताबिक फल नहीं मिला। पर अब आपके जीवन में बदलाव का समय आ चुका है। मंगल ग्रह के आपके पक्ष में होने के कारण अब आपका जीवन मंगलमय होने जा रहा है। न्याय के देवता और कर्म फलदाता भगवान शनिदेव जी आपके जीवन में बड़े परिवर्तन करने वाले हैं। कहते हैं ना, मेहनत का फल एक दिन अवश्य मिलता है और न देव जी हमेशा न्याय करते हैं। उनके रहते कोई किसी के साथ अन्याय नहीं कर सकता। यही बात भगवत गीता में भी है, तुम केवल कर्म करो, फल की चिंता भगवान पर छोड़ दो। अगर आप सही रास्ते पर हैं और फिर भी आपके साथ कुछ गलत हो रहा है तो मन ही मन भगवान शनिदेव जी से कहे, हे प्रभु, हे मालिक, आप सर्वज्ञ हैं, आप सब देख रहे हैं, अब आप ही न्याय करें। अगले 48 घंटे आपके लिए बेहद खास होने वाले हैं, क्योंकि आपकी कुंडली में एक ऐसा शुभ योग बनने जा रहा है जिसमें तीन बड़ी देवी माताओं का आशीर्वाद मिलेगा। इससे आपकी जिंदगी में एक नया और सकारात्मक बदलाव आएगा। यदि आप जीवन में कुछ बड़ा हासिल करना चाहते हैं, खुशहाल जीवन जीना चाहते हैं, तो इस ज्योतिष कार्यक्रम को अंत तक जरूर देखें। आज हम आपको ऐसी 11 बड़ी खुशखबरियों के बारे में बताएंगे जो आपके जीवन को बेहतर बना सकती हैं और तीन बड़ी इच्छाएं भी पूरी होने वाली हैं। यह ज्योतिष कार्यक्रम खासकर उन लोगों के लिए है जो अपनी किस्मत को बदलने की चाह रखते हैं। प्यारे दोस्तों, हमारे गुरु जी का मानना है कि मेहनत और ईश्वर की कृपा से मिलने वाला फल समय के साथ मिलता है। अब वह समय आ गया है जब आपकी सभी समस्याओं का समाधान होगा। इन अगले 48 घंटों में आपकी जिंदगी में परिवर्तन होने वाला है। एक ऐसी घटना घटने वाली है जो आपके जीवन को पूरी तरह से बदल कर रख देगी। अब आप तैयार हो जाइए, क्योंकि आपको उन सभी भक्ति पूजा पाठ और भजन कीर्तन का फल मिलने वाला है। यह समय आपके लिए विशेष है और यह हर किसी की जिंदगी में नहीं आता। ईश्वर जो भी करते हैं हमारे भले के लिए ही करते हैं। अगर आप इस ज्योतिष कार्यक्रम को पूरी तरह से देख सकते हैं तो अंत तक जरूर देखें, क्योंकि यह अवसर आपकी जिंदगी में बड़ा बदलाव ला सकता है। आने वाले 48 घंटों में आपको कुछ बड़े शोक संदेश भी मिल सकते हैं, लेकिन साथ ही बड़ी खुशखबरी यहां भी मिलेंगी और आपकी तीन बड़ी इच्छाएं भी पूरी होंगी। अब आपकी किस्मत बुलंदियों की तरफ बढ़ने का समय आ गया है। यह सब ग्रह गोचर के आधार पर बताया जा रहा है और इसका असर आपके जीवन पर जरूर पड़ेगा। तो प्यारे दोस्तों, यह समय आपका है।
बस इस ज्योतिष कार्यक्रम को अंत तक देखें और अपने जीवन के इस बद के लिए तैयार रहे। प्यारे दोस्तों, भगवान ब्रह्मा जी द्वारा लिखी हुई किस्मत को कोई नहीं बदल सकता। यह एक सच्चाई है जिसे आपको समझना चाहिए। आपका धैर्य अब फल देने वाला है और आपकी कुंडली में बड़ी उथल-पुथल होने वाली है। जीवन में अगर किसी को दुखी करके यज्ञ भी करवा ले तो उसका कोई लाभ नहीं होगा, परंतु यदि आप रोज किसी को हंसा देते हैं तो आपको पूजा पाठ के दिखावे की आवश्यकता नहीं होगी। कहते हैं मन चंगा तो कठौती में गंगा, और यह केवल कहावत नहीं बल्कि सच्चाई है। यदि आपका दिल साफ है तो आपको किसी दिखावे की जरूरत नहीं। जैसे दीपक बिना बोले अपना प्रकाश फैलाता है, वैसे ही आप अपने जीवन में अच्छे कर्म करते रहा। एक दिन जब आपका समय आएगा तो वही समय सबको जवाब देगा। किसी के बारे में नकारात्मक बात मत कहिए, क्योंकि समय सबसे बड़ा बलवान होता है और इसका चक्र हर किसी के लिए बदलता है। अगर आज आपका समय खराब चल रहा है तो यह जरूरी नहीं कि कल भी ऐसा ही रहेगा। मेहनत करते रहिए, क्योंकि एक दिन आपका समय जरूर बदलेगा। जब जीवन में बुरा समय आता है तो वे लोग भी आपका अपमान कर जाते हैं जो पहले आपको सम्मान देते थे। याद रखिए, जब नजरें चुराने वाले नजरें मिलाने लगे तो समझ जाइए कि उनके इरादे बदल गए हैं। बुरे वक्त में खुद को दोषी ठहराने का समय नहीं होता, बल्कि उस समय मेहनत करने का होता है। चुपचाप मेहनत करते रहिए और एक दिन सफलता आपके कदम चूमेगी। उस समय वे लोग जो आपसे दूर हो गए थे वापस आकर आपकी तारीफ करेंगे। समय से बड़ा कोई नहीं। जब यह साथ देता है तो बड़े-बड़े लोगों की हालत बदल जाती है। अमीर के घर के छत पर बैठा कौवा भी मोर लगता है, जबकि गरीब के घर का भूखा बच्चा भी चोर नजर आता है। इसलिए जीवन में दो बातें हमेशा याद रखें, जो बीत गया है उसे भुला दें और जो आने वाला है उस पर ध्यान केंद्रित करें। अगर अगर आपको यह बात समझ में आई है तो अपने विचारों को सकारात्मक रखें और जीवन में आगे बढ़ते रहे। संकट मोचन हनुमान जी के सच्चे भक्त बनकर सच्चे दिल से उनकी भक्ति करें। भगवान बालाजी और माता रानी से प्रार्थना है कि आपके जीवन से सभी कष्ट समाप्त हो और आपके जीवन में एक नया सवेरा आए। प्यारे दोस्तों, अगले 48 घंटे के अंदर आपका जिंदगी में खुशियों का कमल खिलने वाला है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, चिट और पट दोनों अब आपका होने वाला है। कहने का तात्पर्य यह है कि आपको चारों तरफ से खुशखबरी ही खुशखबरी मिलेगा। आप जिस काम में हाथ डालेंगे वह काम आपका अवश्य बन जाएंगे। आपका कोई भी काम अधूरा नहीं रहेगा, आपका हर एक काम पूरा हो जाएगा। इस बात की मैं आपको गारंटी देता हूं। लेकिन प्यारे दोस्तों, इसके लिए आपको पूरा ज्योतिष कार्यक्रम आखिरी तक देखना। प्यारे दोस्तों, इस ज्योतिष कार्यक्रम को अगर आप पूरा नहीं देखेंगे तो जीवन भर पछताओगे। यह बात आप लिख करके रख लो। प्यारे दोस्तों, अगले 48 घंटे के अंदर आपके घर में एक ऐसा घटना होगा जिसे देखने के बाद खून की आंसू रोना पड़ेगा। अब आपको खून की आंसू रोना पड़ेगा, ऐसा भयानक घटना आपके घर में होने वाला है। प्यारे दोस्तों, आपको बता दें, अगले 48 घंटे के अंदर आपके घर में एक देवता प्रवेश करने वाला है और आपको एक करोड़ रुपए प्लस एक किलो सोना देने वाला है, जिससे आपका जिंदगी पूरी तरह से बदल जाएगा। जी हां प्यारे दोस्तों, ऐसा घटना आपके घर में होने वाला है। प्यारे दोस्तों, जब यह घटना आपके घर में होगा, यूं कहें तो जब आपको करोड़ रुपए प्लस एक किलो सोना मिलेगा। प्यारे दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक ऐसा राज की बात बताने वाले हैं जो आपका होश उड़ा देगा। यह एक ऐसा सच है जिसे जानकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। पिछले कई वर्षों से यह सच्चाई आपके सामने होते हुए भी आप इससे अनजान थे, लेकिन अब वह समय आ गया है जब आपको हर बात का सच जानने को मिलेगा। आज के इस ज्योतिष कार्यक्रम में मैं आपको वह सच्चाई बता जा रहा हूं जो आपकी जिंदगी को हमेशा के लिए बदल सकती है। अब समय आ गया है इस सफेद झूठ के पर्दे को हटाने का। जब यह पर्दा हटेगा तो आपके जीवन के हर कोने में छुपे भ्रम और धोखे का खुलासा हो जाएगा। यह ज्योतिष कार्यक्रम आपके भूत, वर्तमान और भविष्य पर गहरा असर डाल सकता है। सबसे पहले आप इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक करें, क्योंकि यह निशुल्क है और आपके लिए एक छोटा सा है लेकिन महत्वपूर्ण काम है। मुझे पता है कि अब तक आप इस रहस्य से अनजान थे, लेकिन अब समय आ गया है कि आप इस सत्य को जानें। इस ज्योतिष कार्यक्रम में मैं आपको ऐसी बातें बताने वाला हूं जो आपसे छुपाई गई थीं। यह राज इतना गंभीर है कि इसे जानने के बाद आपके जीवन में अगले 48 घंटों में कुछ ऐसा घटित होगा जिसे देखकर आप हैरान रह जाएंगे। आपके परिवार के सभी सदस्य, आपकी नानी दादी सभी इसे सुनकर चौंक जाएंगे। अगले 48 घंटे आपके जीवन के, के सबसे महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। आपको यह ज्योतिष कार्यक्रम पूरा देखना होगा, क्योंकि अगर आपने इसे मिस कर दिया तो कोई भी ताकत, यहां तक कि भगवान भी आपको बर्बाद होने से नहीं बचा पाएंगे। मैं आपसे वादा करता हूं कि जो बातें मैं यहां कहने जा रहा हूं वे आपको अंदर तक झकझोर देंगी। ये कोई साधारण ज्योतिष कार्यक्रम नहीं है, बल्कि यह आपकी जिंदगी को बदलने की क्षमता रखता है। मैं आपको सलाह दूंगा कि इस ज्योतिष कार्यक्रम को अकेले और शांत माहौल में देखें। किसी भी प्रकार की रुकावट से बचने के लिए इसे एक बंद कमरे में देखना सबसे अच्छा रहेगा, क्योंकि जो जानकारी मैं देने जा रहा हूं उसे सुनकर आप खुद को संभाल नहीं पाएंगे। यह ज्योतिष कार्यक्रम आपके जीवन के हर दुख को दूर करने में सक्षम है।
आज मैं जो रहस्य उजागर करने जा रहा हूं वह आपके जीवन के सभी कष्टों का अंत कर सकता है। आपको चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है, बस ध्यानपूर्वक सुने और सम कि मैं क्या कह रहा हूं। यह जानकारी आपके जीवन का एक नया अध्याय खोल सकती है। अगर आपने अब तक इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक नहीं किया है तो अब भी कर दीजिए। लाइक करने से न केवल मुझे समर्थन मिलेगा, बल्कि यह भी साबित होगा कि आप इस महत्वपूर्ण जानकारी को गंभीरता से ले रहे हैं। और हां, कमेंट बॉक्स में ओम विष्णु देवाय नमः और ओम महाकालेश्वर नमः जरूर लिखें। यह कोई साधारण कमेंट नहीं है, बल्कि यह एक शक्ति है जो आपके जीवन को पूरी तरह से बदल सकती है। अगले 48 घंटों में कुछ ऐसा होने वाला है जिसे आपने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि जो कुछ भी मैं कह रहा हूं वह 100% सत्य है। मुझ पर भरोसा करें और इस ज्योतिष कार्यक्रम को अंत तक देखें। जब यह ज्योतिष कार्यक्रम समाप्त होगा तो आप खुद को एक नई दिशा में पाते हुए महसूस करेंगे। यदि आपने इस ज्योतिष कार्यक्रम को नजरअंदाज किया या इसे पूरा नहीं देखा तो यह एक बड़ी भूल साबित हो सकती है। इस ज्योतिष कार्यक्रम में कही गई हर बात आपके जीवन पर गहरा असर डाल सकती है। आज मैं जो रहस्य उजागर करने जा रहा हूं वह आपके भविष्य को पूरी तरह बदल सकता है। अगर आपने इस ज्योतिष कार्यक्रम को देखा और बताए गए अनुसार कदम उठाए तो आपके जीवन में खुशियों का एक नया अध्याय शुरू हो जाएगा। याद रखें, यह कोई साधारण ज्योतिष कार्यक्रम नहीं है, बल्कि इसमें आपके जीवन को बदलने की शक्ति है। इस ज्योतिष कार्यक्रम को देखने के बाद आप खुद को धन्य महसूस करेंगे और आपका जीवन पहले जैसा नहीं रहेगा। इसलिए बिना किसी विलंब के इसे अंत तक देखें और बताए गए सभी निर्देशों का पालन करें। ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक करना और उस पर कमेंट करना ना भूलें, क्योंकि यह आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण है। तो प्यारे दोस्तों, अब समय आ गया है अपने जीवन के सबसे बड़े रहस्य को जानने का। ध्यान से सुने, समझें और इस ज्योतिष कार्यक्रम के अंत तक बने रहे, क्योंकि आपके जीवन का एक नया अध्याय शुरू होने वाला है। भगवान आपका साथ दें और आपकी सभी परेशानियों का अंत करें। उम्मीद है कि इस ज्योतिष कार्यक्रम से मिली जानकारी आपके जीवन को बेहतर बनाएगी। अगले 48 घंटों में आपके जीवन में जो परिवर्तन आने वाले हैं वह आपके लिए एक नई शुरुआत की तरह होंगे। शुरू से लेकर अंत तक ज्योतिष कार्यक्रम में बने रहे ताकि आपको सारी जानकारी सही ढंग से मिल सके। आने वाले 48 घंटे आपके लिए खुशियों से भरे रहेंगे, क्योंकि इस समय ग्रहों की चाल आपके पक्ष में है।
ग्रहों की यह स्थिति आपके जीवन में ढेर सारी खुशियां लेकर आएगी। यदि आप लंबे समय से नौकरी की तलाश में थे और कई प्रयासों के बावजूद अच्छे पद पर काम नहीं मिल पा रहा था, तो अब आपकी स्थिति बदलने वाली है। अब आपको एक अच्छे पद पर नौकरी मिलेगी, जिससे आपका घर परिवार भी चलेगा और आपकी परेशानियां समाप्त हो जाएंगी। निवेश के बारे में आपको सतर्क रहना होगा। कुछ लोग आपको निवेश के लिए प्रोत्साहित कर सकते हैं और यह दिखाने की कोशिश करेंगे कि यहां पैसा लगाने से बहुत लाभ होगा, लेकिन ध्यान रखें कि हर कोई आपके हित में नहीं होता। बहुत से लोग पहले अपना फायदा देखते हैं और फिर सलाह देते हैं। ऐसे में बिना सोच विचार किए किसी भी जगह निवेश न करें, वरना आपका पैसा डूब सकता है। प्यारे दोस्तों, अब समय आ गया है मिठाई बांटने का, क्योंकि आपके लिए पांच बहुत ही बड़ी खुशखबरी लेकर आया हूं। जी हां, अब आपके जीवन में एक सुनहरा अवसर आपका इंतजार कर रहा है। माता संतोषी जी और रिद्धि सिद्धि के दाता भगवान गणेश जी के आशीर्वाद से आपको मनचाहा सफलता मिलने वाली है। अब आप एक बार फिर से शेर की तरह राजा बनने के लिए तैयार हो जाइए। जो बात हम आपको बताने वाले हैं उसे सुनकर आपका होश उड़ जाएंगे। बता दें कि आज का ज्योतिष कार्यक्रम देखने वाला सबसे भाग्यशाली व्यक्ति होगा। बारह साल के बाद आपकी कुंडली में राजयोग बह रहा है, जो आपकी कुंडली की दिशा और दशा को पूरी तरह से बदल देगा। इस शुभ अवसर पर आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, यह समझ पाना आपके लिए कठिन हो सकता है, लेकिन चिंता मत करिए। इस ज्योतिष कार्यक्रम में हम इसी विषय पर विस्तार से चर्चा करेंगे। जी हां प्यारे दोस्तों, आपको बता दें कि अब आपके जीवन में तेजी से बदलाव आने वाला है। ऐसा महासंयोग आपकी कुंडली में बनने जा रहा है जो आपको धन धान्य से भर देगा और आपको एक साधारण व्यक्ति से सीधे राजा बना देगा। आने वाले 48 घंटे के भीतर ही इस शुभ योग का प्रभाव आपकी कुंडली पर दिखने लगेगा, जिससे आपके जीवन में बड़े बदलाव देखने को मिलेंगे।